हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने Computer को shutdown कैसे करें। देखिए, shutdown करने का बिल्कुल ही शॉर्ट शॉर्ट मेथड है, बहुत ही छोटा सा प्रोसेस है, एक सेकंड में आप सीख जाएंगे shutdown करना। तो देखिए, पहला तो ये है विंडोज सेवन है तो विंडो बटन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे shutdown आपको लिखा हुआ दिख जाएगा, इस पे क्लिक कर देना है आपको, तो आपका जो पीसी है वो shutdown हो जाएगा। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं, आपका मान लीजिए कोई अदर विंडो है, आप थोड़ा सा स्मार्ट तरीके से shutdown करना चाहते हैं, तो आपको अपने कीबोर्ड में अल्ट प्रेस करना है। अल्ट प्रेस करके एफ फोर प्रेस कर देना है। अब देखिए, मैं एफ फोर जैसे ही प्रेस करूंगा कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको shutdown लिखा हुआ दिख जाएगा। अब मान लीजिए मुझे shutdown नहीं रीस्टार्ट करना है, तो मैं कीबोर्ड में ये वाली बटन प्रेस करूंगा, ये या ये वाली करूंगा, तो हम लोग का जो चेंज हो जाएगा। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए shutdown है, मैंने मान लीजिए नीचे वाली प्रेस की तो shutdown के नीचे कुछ नहीं है, तो मैं ऊपर वाली प्रेस करता हूँ। देखिए स्लीप आ गया, उसके बाद रीस्टार्ट आ गया, फिर लॉग ऑफ आ गया, फिर स्विच यूजर आ गया। अब उसके बाद ऊपर कुछ नहीं है, तो फिर हम लोग को नीचे जाना है, log off, restart, sleep, shutdown. तो फिलहाल मुझे shutdown करना है तो मैं shutdown पे किया। अब उसके बाद आप माउस से ओके कर सकते हैं, अगर ओके करें माउस को ले जाके ओके करें, या फिर आप कीबोर्ड में एंटर प्रेस करेंगे। चलिए मैं एंटर प्रेस कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं आपका जो पीसी है वो shutdown हो रहा है, जैसे कि हम लोग माउस से करते थे या फिर डायरेक्ट पावर निकाल के करते थे। तो देखिए अब हमारा जो पीसी है वो shutdown हो चुका है। यहाँ पे लिख भी दिया है नो सिग्नल इनपुट, यानी कि हमारा जो पीसी था वो फाइनली ऑफ हो गया है। तो बिल्कुल छोटा सा प्रोसेस था। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में।